C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक दो, Khushi ka Raaz. सफ़ा नंबर नौ। Cockroach, जिसे Tilchata भी कहते हैं, एक गंदा Keeda होता है। एक मर्तबा तमाम Cockroach एक जगह जमा हुए और शिकायत करने लगे कि हमें कीड़ों में क्यों शामिल किया जाता है। दांत हमारे इतने तेज़ होते हैं और पंजे जानवरों की तरह तेज़ होते हैं, लेकिन जानवर हमें Keeda ही समझते हैं और बड़ी हिकारत से देखते हैं। हमारे पर भी होते हैं और हम उड़ भी सकते हैं, लेकिन फिर भी कोई हमें परिंदा नहीं मानता और परिंदे भी हमें ज़लील समझते हैं। उन्होंने अपनी ये कॉन्फ्रेंस इसीलिए बुलाई थी, यानी उन्होंने एक जलसा किया कि इन तमाम बातों पर गौर किया जाए और कोई ऐसी तदबीर की जाए जिससे उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा हो। जब सब जमा हो गए तो उनमें से सबसे बूढ़े Cockroach ने खड़े होकर कहा, आप सबको ये तो मालूम ही है कि आपको यहाँ क्यों बुलाया गया है। आप में से जो कोई इस मामले में कुछ कहना चाहे वो कहे और कोई सूरत निकाली जाए कि हमें Keeda ना समझा जाए। उनमें से एक छोटा सा Cockroach उठा और उसने कहा, देखिए, ये बात तो हम सबको परेशान किए हुए है कि सब हमें ज़लील समझते हैं। मैं समझता हूँ कि अगर हम अपनी लड़की की शादी किसी जानवर से कर दें तो फिर उनसे हमारी रिश्तेदारी हो जाएगी और हम जानवरों में शामिल हो जाएंगे। इस तरह ये मसला हल हो जाएगा। सब ने इस बात की बहुत तारीफ़ की और ये तय हुआ कि उनके ख़ानदान की सबसे खूबसूरत लड़की को तलाश किया जाए और एक चूहे से उसकी शादी कर दी जाए। सबने मिलकर एक लड़की तय की और उसे लेकर चूहे की तलाश में निकले। थोड़ी सी कोशिश के बाद एक चूहे को तलाश किया। वो एक पेड़ की जड़ में बिल बनाए हुए आराम कर रहा था।
सफ़ा नंबर दस। बच्चों, इस तस्वीर में दिखाया गया है कि पौधा लगा हुआ है, उसकी जड़ के पास एक Chuha बैठा है और उससे Cockroach बात कर रहा है। चूहे ने जब Cockroach को देखा तो कहा, कहिए जनाब, कैसे तकलीफ की? मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? Cockroach ने कहा, हुजूर, एक ज़माने से हम परेशान हैं। हमारे बाजू भी हैं, हम उड़ भी सकते हैं, हमारे पंजे और दांत भी बहुत तेज़ हैं, लेकिन हमें कोई ना तो जानवर मानता है और ना परिंदा। इसीलिए हम अपनी लड़की को आपके पास लाए हैं, आप इससे शादी कर लीजिए। उससे शादी करने के बाद आप हमारे रिश्तेदार हो जाएंगे और इस तरह हम जानवरों में शामिल हो जाएंगे। चूहे को उनकी ये बात बड़ी अजीब लगी। वो बहुत देर तक सोचता रहा हूँ और उसके बाद बोला, देखिए जनाब, मुझे सख्त अफसोस है कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। मैं ख़ुद भी आप ही की तरह हूँ। मैं हमेशा से छुपता फिरता हूँ। जहाँ जंगल में हर वक्त Saanp मेरी तलाश में रहता है, मैं उससे जान बचाता हूँ। शहर में Aadmi मेरा दुश्मन है, बिल्लियाँ मेरी बू सूंघती फिरती हैं, इसलिए मैं तो खुद मजबूर हूँ। आप किसी और के पास जाइए। चूहे की ये बात सुनकर Cockroach बड़े हैरान हुए और वो सोचने लगे कि ये भी उन्हीं की तरह है जो अपनी जान बचाए फिरते हैं। सफ़ा नंबर ग्यारह। वो आगे बढ़े और एक पहाड़ी के करीब Saanp के पास पहुंचे। Saanp बहुत आराम से गोल मटोल हुआ पड़ा था। Cockroach को आते देख Saanp उठ बैठा। Saanp ने कहा, आइए, आपने कैसे तकलीफ की? Cockroach ने पूरी कहानी सुनाई और कहा, हुजूर, हम तो इसलिए आए हैं कि आपसे मशवरा करें कि किससे जाकर हम अपनी लड़की की शादी की बात करें। Saanp बहुत गौर से सबकी बातें सुनता रहा और फिर उनसे बोला, मैं क्या कह सकता हूँ, मेरी जान तो खुद ही मुसीबत में रहती है। मैं हर वक्त Nebla से डरता हूँ। उसके दांत बहुत तेज़ होते हैं। वो जब झपटने लगता है तो उस वक्त मुझे अपनी जान बचानी मुश्किल हो जाती है। आप उससे कोई राय ले लें।
Cockroach Nebla ए के पास गए और उनसे अपने आने की वजह बताई। Nebla ये सुनकर मुस्कुराया और बोला, हा हा हा, वाह जनाब, आप इस बारे में मेरे पास आए हैं। मैं तो खुद दूसरों के रहमो करम पर जिंदा हूँ। Lomdi जो कुछ गोश्त हड्डी छोड़ जाती है, मैं उसका झूठा खाता हूँ। मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। आप Lomdi के पास जाइए, वो आपकी ज़रूर कोई मदद करेगी। वो आपको ज़रूर कोई तरकीब बता सकती है। Cockroach Lomdi के पास गए। Lomdi बहुत घबराई हुई इधर उधर देख रही थी। Cockroach ने पूछा, आप इस कदर परेशान क्यों दिखाई दे रही हैं? सफ़ा नंबर बारह। Lomdi ने फिर इधर उधर देखा और कहा, माफ़ करना, मैं आपकी कोई खातिर नहीं कर सकती। दरअसल कुछ Kutte इस वक्त मेरे पीछे पड़े हुए हैं। वो मुझे मार डालना चाहते हैं। मैं अपने आप को उनसे बचाए बचाए फिर रही हूँ। इसीलिए मैं इस वक्त आपको ज़्यादा वक्त नहीं दे सकती। कहिए, क्या कहना है? Cockroach ने सोचा कि ये Lomdi तो खुद दूसरों से डरती है, उसे तो आप ही दूसरों की मदद की ज़रूरत है। ये Janwar है फिर भी खुश नहीं। चलो कुत्तों के पास चला जाए। उन्होंने उससे इजाज़त ली और अपनी कहानी सुनाए बगैर Kutte की तलाश में निकल गए। थोड़ी दूर चलने पर हमें Kutte दिखाई दिए। Kutte बड़े खौफनाक थे। उन्होंने सोचा, यकीनन Kutte ही हमारे काम आएंगे। Kutte ने बहुत इज्जत से बिठाया हमें और आने की वजह पूछी। Cockroach ने शुरू से लेकर अब तक की सारी कहानी सुनाई और अपनी खूबसूरत लड़की को हमें दिखाया। एक Kutte ने कहा, देखो, इस दुनिया में कोई खुश नहीं। तुम उससे परेशान हो कि तुम्हें कीड़ों में गिना जाता है, तुम्हें Janwar और परिंदा नहीं समझा जाता। कोई चीज़ भी जलील नहीं होती। हम सब किसी न किसी से डरते हैं। मैं खुद Aadmi से सबसे ज़्यादा डरता हूँ। वो जहाँ कहीं मुझे देखता है मार डालता है। मैं उससे भागता हूँ और वो कभी-कभी मुझे पकड़ ले जाता है और फिर मुझे उसके घर की रखवाली करनी पड़ती है। लेकिन मेरी वफादारी का कोई बदला नहीं देता।
वो मेरा दुश्मन है। मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। तुम आदमी के पास जाओ, वो ज़रूर तुम्हारे लिए कुछ करेगा। Cockroach आदमी की तलाश में निकले। आखिरकार हमें एक झोपड़ी में आदमी मिल गया। सफ़ा नंबर तेरह। वो उस झोपड़ी में दाखिल हुए तो देखा कि एक दुबला पतला आदमी एक चटाई पर बैठा हुआ है। Cockroach जैसे ही आगे बढ़े, वो एकदम से खड़ा हो गया और हमें हटाने लगा। Cockroach ने कहा, डरिए मत, हम आपसे मदद लेने आए हैं। आदमी ने पूछा, कहो, क्या कहना है? अब बच्चों, इसमें एक तस्वीर है जिसमें आदमी बैठा हुआ है और वो Cockroach को भगा रहा है। Cockroach ने उसे पूरी कहानी सुनाई। आदमी ने बहुत ज़ोर से कहकहा लगाया और कहा, हा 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 हा, वाह, आप मेरे पास आए हैं। क्या आपको मालूम नहीं कि मेरे लिए सबसे तकलीफ़ की बात क्या है? आप जानते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा आप ही से तकलीफ़ होती है। अगर मैं तेल खुला छोड़ दूँ तो वो आप पी जाते हैं। खाना रख दूँ तो आप उसे ख़राब कर देते हैं। बावर्ची खानों को तो आपने अपना घर बना रखा है। आपने तो खुद मुझे आजिज़ कर रखा है और अब आप मुझसे ही मदद मांग रहे हैं। आपसे Janwar तो क्या, मैं भी परेशान हूँ। सफ़ा नंबर चौदह। Cockroach ये सुनकर बहुत खुश हुए। वो वापस अपने घर गए और उन्होंने एक दूसरा जलसा किया। उन्होंने कहा, हम सब जानवरों के पास गए और देखा कि Janwar तो क्या, आदमी भी किसी न किसी से डरता है और आदमी तो सबसे ज़्यादा हमसे डरता है। एक छोटा सा Keeda होने के बावजूद हमारी बड़ी अहमियत है, इसलिए हमें हरगिज़ शर्मिंदा नहीं होना चाहिए। हमें अपने Cockroach होने पर फ़ख्र होना चाहिए, इसलिए कि हम देखने में तो छोटे हैं, लेकिन हमारी भी अहमियत है। छोटी से छोटी चीज़ की भी अपनी जगह बहुत अहमियत होती है, इसलिए हमें कीड़े ही बने रहना चाहिए और इसी हाल में खुश रहना चाहिए। सब कॉकरोचों ने ज़ोरदार तालियाँ बजाईं और खुश-खुश अपने घर चले गए।
सवालात। एक, तमाम Cockroach एक जगह क्यों जमा हुए? दो, अपनी इज़्ज़त बढ़ाने के लिए छोटे Cockroach ने क्या राय दी? तीन, शादी की पेशकश पर चूहे ने क्या जवाब दिया? चार, Saanp और Nebla ने शादी करने से क्यों इनकार किया? पाँच, Kutte ने Cockroach को किस तरह समझाकर आदमी के पास क्यों भेजा? छः, Cockroach आदमी को क्या-क्या तकलीफें पहुंचाता है? सात, Cockroach को अपनी अहमियत का एहसास कैसे हुआ?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.